हेलो गाइस, आज हम एनालाइज करने वाले हैं yes bank को। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। yes bank एक फाइनेंशियल मिड कैप कंपनी है। इसके करंट स्टॉक का प्राइस पंद्रह रुपये बीस पैसे है। इस कंपनी ने अब तक 25 परसेंट का रिटर्न दिया है। अब चेक करते हैं कंपनी के स्कोर कार्ड को। कंपनी की परफॉर्मेंस लो है, वैल्यूएशन हाई है और ग्रोथ के चांसेस लो है। अब चेक करते हैं इसकी की मैट्रिक्स को। कंपनी का पी रेशियो 49.12 परसेंट है और ये कंपनी डिविडेंड नहीं देती है। अब चेक करते हैं कंपनी के प्रॉफिट और लॉस को। कंपनी ने 2019 में प्रॉफिट कमाया था, इसके बाद 2020 और 21 में कंपनी ने लॉस किया था और 2022 में वापस कंपनी ने प्रॉफिट कमाया है। अब चेक करते हैं कंपनी के होल्डिंग्स को। तो कंपनी के प्रमोटर्स के पास कंपनी का एक प्रतिशत भी शेयर नहीं है। म्यूचुअल फंड में इस कंपनी के 0.47 परसेंट शेयर हैं। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन में इस कंपनी के 37.96 परसेंट शेयर हैं। फॉरेन इंस्टीट्यूट में इस कंपनी के 23.25 परसेंट शेयर हैं और सबसे ज़्यादा इस कंपनी के 38.33 परसेंट शेयर रिटेल इन्वेस्टर्स के पास है। ये बड़ी ताज्जुब की बात है दोस्तों कि इस कंपनी के प्रमोटर्स के पास कंपनी का एक परसेंट भी शेयर नहीं है। अगर आप इस कंपनी में इन्वेस्ट करेंगे तो आपका पैसा डूबना तय है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताएं और अगर आप भी किसी कंपनी का एनालिसिस करना चाहते हैं तो उस कंपनी का नाम मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।